नमस्कार दोस्तों जी के अर्जुन सार यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है तो आज मैं पेपर साल्व करा रहा हूं आरो यारो एकजाम 2016 का है जो 2016 का है रद्धुआ उसका एकजाम 20 सितंबर को यह कराया गया था एकजाम और उसी का जीयस पेपर है 140 सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने बाद बेल आइकन के गंटे को क्लिक करना न बोलें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मुआल पर सबसे पहले पहुँचे तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं अब देखे इसमें टोटल 140 कोशन है 5-6 कोशन ऐसे जो कनफ्यूज है फिर भी हम उसको अपना अनुमानित एंसर लगाया हूं अगर आपनों को सही एंसर उसका मिलता है तो आप जो है कमेंट में उसका एंसर बता सकते हैं हाँ इसका जो है इस वीडियो का या इस पेपर का पीडिया भी डाउन लोड भी कर सकते हैं क्योंकि जो इसकी उपस्तिती थी केवल 36 परसेंट यह लोग जो है इसके परिच्छा दिये थे आरो यारो की एक्जाम की तो बहुत से ऐसे लोग है जो इसका जो पीडियाप चाहते हैं आगामी एक्जाम से लिए किस टाइब का पेपर आते हैं जो पह याती यह निकति किसके दवारा की समयलित नहीं है तो इसमे अधीकरण भागेंस नहीं हैं यह सुमयलित नहीं देखें नहीं वाला आप लोग नहीं पड़ते हैं और सही वाला एंसर लगा लेते हैं तो नहीं वाला कोशन आपको ध्यान से पड़ना है तो सुना है कौन सही सुमेलित नहीं है तो इसने जो है एम एस पी एवं बजार मुलिक के अंतरगत जब सीधे किसानों को भुगतान के एता है तो उसे कहा जाता है तो उसे क्या कहता है नीला बाक्स सहाई का एंसर होगा इसका ए नीला बाक्स सहाई का कोश्चन नमबर पांच है हाल ही में घोसित केंदरी बजट 2021 का इस निम लिखे सिखेत उपाय है पर बिचार किए जिन्हें RBI अर्थव्यवस्था में मुद्रा को मुद्रा स्पीति को नियंतरित करने के लिए प्रियोग में लाता है कि इसका प्रियोग में लाता है दिया इसमें बैंक दरमी बृद्धी यह तो सही है दूसरा है नगत आराच्छी तन प भारती राश्टी में मना जाता है करनाटक में एंसर हो जाएगा बी करनाटक में कोश्चन नमबर नौ है भारती संस्कृति पोल्टल के संदर्में निमलिखित में से कौन सा कथन सही है पहला दिया इसमें इसे IIT रूणकी टीम के दोरा बिक्सित किया गया था यह गलत है दूसरा इसमें यह सरकार का पहला अधिकृत पोल् संस्कृतिक संसादनों को सरवजनिक डोमें में एक प्लेट फार्ब में उपलब्द कराएगा कि इसमें दो सही है तो इसका एंसर हो जाएगा बी कोश्चन नमबर दस है वाई मंडल की लंबा सनाचराम सब से निचली सता कौन से है तो है ट्रोफो स्पेर जिसको छोब मंड कि जाते हैं किसमें नाइट्रोजन वातावरण में यानि प्लास्टिक या चीप से खुरकर होते हैं वह नाइट्रोजन उसमें रता जो हवा आपको दिखता है फुला-फुला कुश्चन नमर तेरह है ठोसा सुद्यों को सुद्य करणके निमलिखित में से कौन से प्रक्रिया सबसे कम होता है किसे प्राप्थ की जाती है ये प्राप्थ की जाती है ? किस से प्रात की याती है जणों के निकरसन से कोशन नमर 16 है त्री कोश्टिय हिर्दे पाई जाता है उभैचरों में उभैचर यानि एमफिविया मेडक में कोशन नमर 17 है हल्दी घाटी के यूद में माहराणा परताप के अलावा राजपूत सेना की सेनापती कौन था इसके स सफलता्त दтов फ्रांसिस्यों के सफलता के कारान संदर में निम्लेखित कत्स में से कौन से कथन सही है इसे कौन से कथन सही है भैला डियांग्रेजों को बंगल्म पबiasmर पार धनेम जन सक्ति का मिलना ही तो सही है दूसरा अंग्रेज़ों की बहतर नौ सेनी ताकत यह भी सही है इसका एंसर हो जाएगा सी एक और दो दोनों से इसमें कोश्चन नमबर उननीज है आपने आपको खलीफां घोसित किया था वह था मुबारक खिल जी यालाओ दिन कहिल जी एक पुत्र था मुबारक सा खिल जी इसीने अपने आपको खलीफा गोशित किया था कुश्चन नमबर 22 है निमलिखित में से कौन अजाध हिंद फाउज आई अन्य से जुड़े हुए नहीं थे तो वह थे बीसी दत इसमें जुड़े हुए नहीं थे कुश्चन नमबर 23 है निमलिखित अन्यम में से किसके द्वारा भारत परसाद अद्नियम को समाप्त किया गया है यह समाप्त किया गया था 1919 के अधनियम दरा 1919 के कौश्चन नमबर 25 है निमलिखित घटाओं विचार के उन्हें कालन करम में बेवस्थित कीजिए तो इसका एंसर हो जाएगा बी 20 का एंसर हो जाया क्रिप्स प्रस्ताव जाए 1942 में इसका डेट डेख लेजिएगा अगस्त प्रस्ताव 1940 में वेवेल वेजिना 1945 में और सी आर फर्मूला 1944 में तो इसका एंसर आजाएगा बी कोश्चन नमबर 26 है निमलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो इसमें कौन सुमेलित नहीं है तो इसका एंसर होगा बी कोश्चन नमबर 28 है इसको सुमेलित कर लेजिएगा इसका एंसर आएगा बी इसका सुमेलित है कोश्चन नमबर 29 है फार्चुन इंडिया की 500 कंपनी की सुची के अंसर वर्च 2019 की सबसे बड़ी निगम या कंपनी थी रिलाइंस इंडिस्ट्रीज थी सीस का एंसर होगा कोश्चन नमबर 30 है अमेरिका अधारित थिंक टैंक जनसंक्या समिच्छा रिपोर्ट 2020 के उसार निलिकित में से कौन सा कथन सही है इसमें कौन सा कथन सही है पहला दे इसमें भारत की जीटीप 2019 इसमें 209 लाख करोन थी सही है दूसरा है भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी अर्थ ब्रस्था के रूप में उबराएवी सही है तीसरा है भारत ने ब्रिटेन और फ्रांस जैसे देशों को पीछी छोड़ दिया यह भी सही है इसका एंसर हो जाएगा डी को को सबसे बड़ा एक्सपो था कारण है एक्सपो का आयोजन भारत क क्यंत कर रूप में प्रस्तुत करना था है इसमें ए और दोनों से यह रहें हुआ याप्सपो levels करता है ड US मेंNo 32 hence कि इसको समूलित करते हैं को कुह कोश्चन नम्बर 35 है जिनेटिक उद्योग में समलित है उन्म नदी करे दो बार agony नदी कि तुन मघ नदिक करे रहतैं किसे भारत के जन्नाग कि देखते हैं नीचे देगे उत्तर का सही है कुट का सही उत्तर की जिए इसका सैंसर हो जाएगा आपका डी सभी चारों इसमें सही है एक दो तीन चार इसमें कोशन नमबर 38 है भारस सरकार द्वारा राष्टी हरित अधिकरां यानि एंजी टी की अस्थापना हुई थी यह का एंसर होगा 2010 नमबर 49 है कौन साइस उमेलित नहीं है त्याशं कर दिए कौन त्य खेतर के सब्सक्राइब लग्णानचन क्योंतीर, जर्मनी नार्मनदी नहीं है। कोश्चन नमबर 40 है निमलिखित में से कौन एक साइस हुमिलित है इसमें साइस हुमिलित है तो रूर जो है अध्योगी छेतर है अध्योगी छेतर कहां का जर्मनी के यह साइस हुमिलित है निमलिखित में देशों में से कौन जो है अफ्रिका के पसिमिटर्ट पर नहीं इस्त पार्क भारत का उसनिक नेशनल पार्क कहां परिशित है ये कच गुजरात में कुशन नमबर 44 है भारत की पहली सेमी हाई स्पीट ट्रेंड बंदे भारत चलती थी कहां से वरांसी से नई दिल्ली के मद्दे कुशन नमबर 45 है भारत के निमलिखित नगरों में से किस देश का प्रथम क्रित्रीम रबल्ट सर यंत्र लगाया गया है यह लगाया गया है काँ पर पानी पत में अंसर होगा यह पानी पत कुशन नम च्छयालीस है भारत में सबसे बड़ी तील सोधन साला है सबसे बड़ी तिन सोधन साला है वह है जामनगर, question number 47 है निमलिखित में भारत का कौंझ सा राज सरबादिक लंबी टट वाला राज है तो है गुजरात, question number 48 है निमलिखित में जेल समुव trash कौन भारत में अधिकतम मात्रा में कोला प्रतान करता तो यह है गोडवाना लेंड का जो समू है उससे कुश्चन नमबर 49 है फारवरी 2020 में अमेर्की राष्टपती की भारत यातरा एक संदर मिलकित से कौन से इसमें दोनों कथन सही तो इसका एंसर हो जाएगा सी कुश्चन नमबर 50 है इसका मिला लेजेगा इसका एंसर होगा 50 का बी इसमें सही है यह की है महांत निर्त गुपाल दास यह राम मंदिर टर्श के अद् आसकर पुराशकार 2020 प्रदान के यह है पैरासाइट लगा सी पैरासाइट कुश्चन नमबर 52 है प्रत हम फेलो इंडिया विसुविया लेग खेल कहां एजित किया गया थैं कहाँ पर भूनेस्वर में कहां पर क्या गया फरवरी 2020 में सीनेट राष्टपती डोनाल्ड ट्रॉप को उनके विरूद चल रहे हैं माभियोग से बरी कर दिया गया तो ये बरी कर दिया गया था ये तो सही है और काराण है सीनेट में रिपब्लिकेंस संसदों के पेचाट डे में कुरश्टिक के संसदों के संख्याद ये कोशन नमर पच्पन है कुछ दुरों के किये गए परियासों है तो ब्यक्तिका स्रेणी में अंतराष्टी गांधी पुरस्का 2020 स्पाने वाले ब्यक्ति हैं एन एस धर्म सक्तू एंसर इसका बी होगा कोशन नमर चपन है निमलिखित में से साही बीकल्प चुनिए तो इसमे पर दिया है इसके संबंदे 14 होगा तो यानि कि 6 और प्लस 8 जोड़ेंगे यह 14 हो जाएगा तो यहां पर 68 यह वाला इसका एंसर सही है कोशन नमर 57 है सही युग में चैन किजी जिसमें दोनों सब्दों में से एक दूसरे के वड़ी वही संबंद है जैसा नीचे देगे 102 होगा 58 का और 69 का एंसर हो जाएगा C 10 फिर 60 का एंसर आपका हो जाएगा इसमें B 10 और 61 का एंसर हो जाएगा आपका D 13 और 62 का एंसर होगा इसमें ससुर होगा और mail 63 है उत्तर प्रदेश किसान संब्रिधी आयोक का गठन किस वर्ष हुआ था तो संबिर्दी आयव का गठन किस वर से यह हुआ था 1917 में कोशन नमबर 64 है निम्रकी जनपतों में किसमें सबसे कौम है किसमें सरावस्ति में अंसरों का भी सरावस्ति कोशन नमबर 65 है उत्तर पर्देश में कुल सीचित छेतर नहर कितने परसत है 27 परसत है कोशन नमबर 66 है बहुत यह असान कोशन है इसको मिला लिजेगा इसका एंसर बता दे रहे है चाछट का हो जाएगा बी इसको सुमिलित कर लिजेगा पीतल का समान जो है मुरादावाद एक तीन है बस इसके बाद मिल जाएगा इसमें कोशन नमबर 66 है उत्तर पर्देश के मुख लोक निर्त है तो यह हो जाएगा बी चर्कुला कर्मा और पांडव कोश्चन नमबर 89 है ब्यपार सुब्धा केंद्र क्राप्ट मीजियम के स्थापना उत्तर परदेश के किस जन्पद में यह हुई थी वाराणसी में इसका डी हो जाएगा वाराणसी में कोश्चन नमबर 70 है इफको यूरिया कारखाना उत्तर परदेश के निम्लिखित में से किस अस्थान पर है तो यूरिया यह कहां पर है आवला में आवला कहां पढ़ता है राय बरेली में पढ़ता है सारी बरेली जिला है कोश्चन नमबर 70 है निम्लिखित में से कौन एक सही सुमिलित नहीं है ते वह है इसका अंसर बी होगा संग राच्छेतर भाग एक में है नौकी साथ में कोश्चन नमबर 72 है राज्य की कारपाल का सक्ति का परियोग संसत्य कानून दथा राज्यों में लागुक कानूनों का अनुपालन सुनिशित करने है तूँ तो कोश्चन नमबर 72 है इसमें इसका एंसर हो जाएगा बी ए आर दोनों सही है और आर एकी सही ब्याख्या नहीं करता है कोश्चन नमबर 73 है सुमेलित करने के लिए इसको मिला लिजेगा यह भी बहुत असान है इसका एंसर हो जाएगा सी एक कट्टू है इसका एंसर होगा त्यात्तर का एंसर होगा डी है एक अथ्री इसको मिला लिजेए साथवी में समवर्ती और आठवी में भासा है और नौवी में जो है कुछ अधनियमों का वीधी करना मानने है अधसवी में दल बदल है कूसर बांड के समवचत इससका इंज़ित हाँ नहीं है तो कूसर अहीं है कि 75 का एंस बोद्टक एंसर होगा आपका इसमें एंसर होका क्या से आइथ कौसर नहीं है हरित बांड के समध्दम निलखित में से कौन सा कथम सही नहीं है तो इसमें कौन सा ही नहीं है तो इसका एंसर होगा इसको सुमिलित कर लेज़ेगा कोशन नमबर 78 है 78 का एंसर होगा A A यार दोनों से यारेकी सही भी आख्या भी करता है कोशन नमबर 70 है वांगला उस्सो किस राज में मना जाता है कोशन नमबर 89 है वांगला उस्सो किस राज में मना जाता है तो वह अंगला जो है उस्व मना जाता है कहां पर यह तिरपूरा में कोश्चन नमबर 80 है जिवास में इंदरों में एक मात उर्जा का चरम स्रोथ है तो वो है पिर्थिवी जिवास में यहां पूछा है तो 80 का यह हो जाएगा लोधातों के छेकरण में कौन आवस्यक है तो वह है आक्सीजन और नमी कोश्चन नमर 83 है नेमलेकित में से कौन सा पदार्थ पिर्थभी पर प्राकिर्तिक रूप से पाये जानाल सबसे कठोरे तो वह है हीरा है कोश्चन नमर 84 है महासागर में डूबी वस्तों किसी थी जानने के लिए किसी अंतर का प्रेव के एता है तो वह है सोनार का रामसर सम्मेलन सम्मधित किसे आदर भूमी सरच्छन से कोश्चन नमर 86 है सम्मेलित करने के लिए इसको सम्मेलित कर लिएगा यह भी बहुत आसान कोश्चन है इसका एंसर डी सही सम्मेलित है कोश्चन नमर 87 है लाठी क्लब के अस्थापना निलखित में से किस ने कि थी यह कि थी बाल गंगा धर तिलक ने इस्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं क्योंकि अभी इसी धर्ती पर बहुत काम के जाना है उप्रयुक्त कथन किसका है तो ये एंसर इसका है स्वामी इस्वर चंद्र बिद्या सागर कोष्षण नमबर 89 है इसको मिला लिजtyगा 89 का एंसर है डी है इसका एंसर होगा डी है कोष्षण नमबर 90 है सुमेलित करने के लिए चले इसको सुमेलित करते हैं इसका एंसर होगा बी एक अपहोर रेकेवल इसके बाुदेगा कोष्षण decisionwait किस हिंदू गरंत का फार्शनवाद है यह महाभारत का है कोशन नमर 92 है सुमेलित करने के लिए और करम सही बैठाना इसमें तो 92 का अंसर रहाएगा आपका बी सही सुमेलित है कोशन नमर 93 है निमलिखित घटनाओं को उनके कला करम में व्यस्थित कीजिए और निशी देख चुनिए तो इसमें एंसर हो जाएगा आपका ए ए साइकरम सही कोशन नमर 94 है सुमेलित करने के लिए इसको भी सुमेलित कर ले जाएगा इसमें एंसर होगा ए कोस्टन नंबर 95 है इंपिरियल गजेटियर के संक्लान करता कौन थे इसमें संक्लान करता है बिलियम हंटर सारी बिलियम विल्सन हंटर यानि 95 का बी एंसर है छानबे का देख लिजिए छानबे का इसमें अंसर होगा ए सरुच नयाले वाला यह लेमेस्टर यह नियाले के मुख नए दिस नहीं थे इसमें किवल एक सही इसमें कोश्चन नमबर 97 है प्रमानित बीजे के थायलों का प्रियोग की जानाला टैग किस रंका तो यह होता है नीले रंका एंसर होगा यह नीले रंका 95 सारी 98 का एंसर होगा इसका बी इटावा पाइलेट प्रजेक्ट जो है अलबर्ट मायर यह सई सुमेलित है कोश्चन नमबर 99 है निमलिकित में से उतर परदेश का सरवाधिक फसल छेतर के अंतरगत सुमेलित नहीं है तो यह मक्का वरांशी यह सुमेलित नहीं है 902 का सी होगा कोश्चन नमबर 100 है देश की पाले इंटर सीटी बस सेवा फरवरी 2020 में पॉब्लिक प्राइबेट माडल के अंतरगत शुरू किया था तो 100 का हो जाएगा महाराष्ट से एंसर होगा ए महाराष्ट कोश्चन नमबर 101 है इसमें इसका एंसर होगा सी दूनों सही के इसमें कोश्चन नमबर 102 है सुमेलित करने के लिए इंडियन बैंक और आइसे एसे बैंक सिटी बैंक स्वास्तव बैंक तो 102 का एंसर हो जाएगा D इसका शाह सुमेलित है कोश्चन नमबर 103 है 103 में देखेगा इसका एंसर होगा A, A R दोने से 1 एक एसाही ब्याख्या करता कोश्चन नमबर चार है निमलिखित में से बेवसाय का समाजिक उद्धिस से क्या है रुजगार स्रीजन क्या है रुजगार स्रीजन कोश्चन नमबर 105 है कोश्चन नमबर 106 है निमलिखित राजियों में जरवा जन जाती निवास करती है कहाँ पर अंडमान और निकोबार दीप में 106 का डी एंसर है कोश्चन नमबर 107 है इसको समिलित कर लिजेगा इसका एंसर बता दे रहें सी इसका एंसर होगा कोश्चन नमबर 108 है भारत में मानसुन की उत्पति निमलिखित पौनों के द्वारा होती ते ये दच्छिर पसिम पौन द्वारा होती है इसका एंसर होगा और निमलिखित में से किस राज में करक रेखा नहीं गुजरती है ते मड़ीपूर से नहीं गुजरती है कोश्चन नमबर 110 है सुमिलिद करने के लिए इसको चले सुमिलिद कर लिजेगा इसका एंसर होगा सी सी इसका सही सुमिलिद है एक अपहोर में मारे से मिला लिजेगा कोश्चन नमबर 112 है सुमिलिद करने की लिए इसको भी सुमिलिद कर लिजेगा इसका एंसर होगा डी कोश्चन नमबर 112 keyword चलाव सरकार दर्श sources surrounding सुरूग गही अप्रेरक दाउर सम्मान निमलिखित में से किससे सम्बंदित्ध है यह सम्बंदित किसे अप्सिष्ट प्रबंधन और सहर की स्वस्था इस्तिति से कोश्चन नमर 113 है 2011 की जनकाड़ना के अंसार भारत के निमलिखित किस राज में अनसुचित जाती की संख्या सुन्य है अनसुचित जाती की संख्या सुन्य पुछाए तो वो है नागा लेंड में कोश्चन नमर 114 है 12 सरकार दोरा जून जुलाई 2020 में मनायागा संकल परो संबंधित है तो ये किस से संबंधित है तो ये है बिच्छा रोपन से नीली करांती मचली पादन से चितर गोट जल परपात ये है इंदरावति नदी पर कोश्चन नमर 117 है कुमायूं हमाले निमलिकित की नदियों के बीच इस्तित है तो ये इस्तित है 172 काली नदियों के बीच इसके अनसर होगा C 172 काली कोश्चन नमर 118 है राश्टिय वनिकरण परस्ते की बोर्ड यन ए ई बी के स्थापना भारत सरकार दोरा की गई थी यह की गई थी उनिस सो बानवेर में एंसरों का बी उनिस सो बानवेर निमलिखित में से कौन जून 2020 को मनाया गए सांखे की दिवस का थीम था तो यह था सतत विकास लच्छिय क कोश्चन नंबर 120 है किस वालिवूड अमनेतरी ने वर्ष्ट 2020 में पदम स्री पुरसकार प्रातियत है कंगना रनाओत कोश्चन नंबर 112 है जनुरी 2020 में कितने पद भीभूसन पुरसकार मलव प्रांथ परदान किये गए थी यह परदान किये गये थे कितने थे चार लोगो को को से नमबर 122 है अंतराष्टी ओलंपिक समित्य दोरा कि से कोचेज लाइफ टाइम एचिमेंट अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया तो यह सम्मानित किया गया था किसे पुलेला गोफी चंद को एंसर इसका बी होगा पुलेला गोफी चंद अंतराष्टी अमात्री आपरेशन वनीला निम्लेक्त में से किसे सम्मानित है तो यह है कि 124 का एंसर हो जायेगा आपका अपधा प्रबंदन से को सन मबर 125 है संयोक्त सेन अभ्यास अजेए वारियर 2020 निम्लेक्त किन देशों को बीच शंपन हुआ तो यह शंपन हुआ था भारत और उनायटिट कि इंडिया मैंनी ब्रिटेन के साथ कोशन नमबर 126 है भारत एक स्रेष्ट भारत भारत एक भारत स्रेष्ट बात कि संदर्में लिक्तित में से कौन से कथन सही है इसका एंसर हो जाएगा 126 का सी दोनों सही है इसमें कथन जो दिया है यह अभियान दस फरवरी से 28 फरवरी 2020 तक चला था इसका उदेश देश में विभीन सांस्कृतिक गत्विद्यों द्वारा एकता को मजबूत करना दोनों से इसमें सी एंसर होगा कोश्चन नमबर 127 है इसका भी एंसर होगा सी साही सुमिलित है साही इसमें जो है कलेंडर वर आज दिसंबर को तीन दिसंबर 2000 को रभी वार था तीन जनौरी को तो इसमें हो जाएगा एंसर आपका बूद्ध वार को कोश्चन नमबर 131 है 121 में सपन जैसे वास्तिकता है उससे प्रका मित्ध है तो इस सत्य है यहने बी और कोश्चन नमबर 132 में आपका एंसर होगा 132 में 84 एंसर होगा बी 84 अंग्रेजी वर्ड माला इसमें 11 हो जाएगा लेदर टेक्नोलाजी पार कहां परिस्त है 134 का एंसर हो जाएगा बी कानपूर में कोश्चन नमबर 135 है उत्तर पर्देश में राज उच्छे सिछा पर्षद कव अस्थाफित की गई थी यह अस्थाफित की गई थी 1995 में निमलिखित में से कौन साही सुमेलित नहीं है तो इसमें कौन साही सुमेलित नहीं है तो 136 का एंसर हो जाएगा ए इसमें जो आई पीतल मुर्तिया मत्रा यह साही सुमिलित नहीं पीतल मुरादाबाद होना चाहिए यहां पर कोश्चन नमबर 138 है 138 का एंसर हो जाएगा सी इसमें मिला लेजिएगा सही है यह कट्टू है देवी पाटन मेला यह बलरामपूर में कामपिल मेला यह फरुखाबाद में बटेश्वर मेला यागरा में ददरी मेला सब लोग जानते हैं बलिया में कोश्चन नमबर 149 है उत्तर परदेश में बुक्सा जन्जाती कहां रहती है भिजिनोवर में कोश्चन 40 है और अंतिकोश्चन है उत्तर पर देश में कितने मुख्य किरिसी जलवाइए त्यन है9 मुख्य किरिसी जल्वाइए यह थे कोश्चन आरो एरो 2020 जो पुना एक्जाम हुआ था 20 सितंबर का तो यह वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करेगा अपने दोस्तों के हाँ आधिक सदिक सेयर करें और इसका पीडियो भी डाउनलोड कर दिया गया है अगर आप लोग को चाहिए तो इसका पीडियो भी जाकर फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि बहुत से लोग जो है इसका एक्जाम नहीं दिये हैं तो इसका पीडियो डाउनलोड कर लिजिएगा खासकर जो नए चात रहें आगामी परिच्छा 2020 में आरो आरे हो कि आने वाली जो वेकेंसिय उसके लिए तो यह वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करेगा शेर करेगा तो धन्य बाद दोस्तों जैहिंद वंदे मात्रम मिलते हैं अगले वीडियो में